नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से हमारे वीडियो में स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि हर तरह की खबर आप तक सबसे पहले पहुंचाया जा सके। और देखिए, हमारे पास कुछ मित्रों का मैसेज आ रहा है कि जो एस टी टी हुआ है हाल ही में, result भी प्रकाशित हो चुका है बोर्ड के द्वारा और उसका एक बार रिवाइज result भी हो चुका है, जिसमें बहुत सारे बच्चे जैसे बीसी कैटेगरी के थे जो गलती से उनका बीसी वन के बेस पे ही उनका मार्क्स बन गया था, वो क्वालिफाई हो गए थे और उनको फिर से डिसक्वालीफाई किया गया। इन सभी तमाम अटकनों के बाद में अब मित्रों का मैसेज आ रहा है कि सब कुछ क्लियर हो गया है, result भी प्रकाशित हो गया है, लेकिन एस टी टी का सर्टिफिकेट कब मिलेगा, कहाँ मिलेगा, इसके विषय में हम फिर से, इसके पहले भी हम वीडियो बनाए, फिर से हम आपको बता रहे हैं कि इसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से, विभाग, बोर्ड की तरफ से नोटिस यह दिया गया था कि एक महीने के अंदर आप सभी को अपने अपने ज़िला के डीओ के पास, यानी कि जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास आपका सर्टिफिकेट मिल जाएगा। जिसमें जो आउट ऑफ bihar के जो लोग हैं, जो अभ्यर्थी bihar के प्रॉपर निवासी नहीं है, जो बाहर के हैं, उनका पटना के जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय से उनका मार्कशीट मिलेगा, जैसा कि आप सभी को बताया गया था। अब कुछ लोगों का यह सवाल है कि डॉक्यूमेंट क्या लेके जाना होगा, किसके पास मिलेगा, तो आपको बताएँ कि डीओ के पास मिलेगा, जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास मिलेगा। जैसा होगा आपको फिर से सूचना विभाग की तरफ से ज़रूर ही दिया जाएगा। लेकिन डॉक्यूमेंट क्या लेके जाना है, तो डॉक्यूमेंट, वैलिड डॉक्यूमेंट जैसे कि आप अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड ले सकते हैं, और संभव हो तो आपने जो एडमिट कार्ड निकाला था जो एग्ज़ाम देने के लिए एस टी ई टी का, वो लेके जा सकते हैं। अन्यथा Aadhaar card, PAN card, photo, ये सब जनरल चीज़ होता है, इसको तो ज़रूर लेके जाएंगे। अब कुछ लोगों का ये भी सवाल था कि कितने नंबर वालों को मिलेगा सर्टिफिकेट, तो देखिए कहने का मतलब है कि जो अपने कैटेगरी में जो लोग क्वालिफाई हैं, जैसे कि मान लीजिए आप जनरल हैं तो जनरल में फिफ्टी परसेंट मार्क्स गेन किए हैं तो आपको मिलेगा। यानी कि जिस कैटेगरी में आप हैं, आपका उस कैटेगरी में क्वालिफाइंग मार्क्स आया है तो आपको आपका मार्कशीट या सर्टिफिकेट जो भी है ज़रूर मिलेगा। जो लोग डिसक्वालीफाई हैं उनको मिलेगा भी नहीं, और वो लोग लेकर ही क्या करेंगे।